Hello everyone, welcome back to my channel. You are watching be logical be natural. आज इस वीडियो में हम अपनी स्किन और फेस के रिलेटेड टिप्स के बारे में बात करेंगे, जिसमें हम Coconut oil का यूज़ करेंगे। Coconut oil हमारी स्किन को लाइटनिंग ब्राइटनिंग करने में काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल रहता है और Coconut oil से हमारी स्किन में जहाँ पे डार्कनेस हो गई है वो भी ईजिली से रिमूव हो जाती है। आप इसे डेली अकेला Coconut oil ही यूज़ करें, जिससे आपके जो बॉडी पे डार्कनेस है वो धीरे धीरे से कम पड़नी शुरू हो जाएगी और हमारी जो स्किन और बॉडी है वो एकदम लाइटनिंग की फॉर्म में आ जाएगी। इस बॉडी मास्क और फेस मास्क को बनाने के लिए आपको सबसे पहले कोई भी Coconut oil चलेगा। आपके पास जो भी Coconut oil है, अगर आपके पास cold pressed extra virgin coconut oil है तो आप उसका भी यूज़ करें, वो भी हमारी स्किन के लिए काफ़ी ज़्यादा बेनिफिशियल होता है। नहीं तो अगर आपके पास नॉर्मल Coconut oil है, जो नारियल का तेल है, आप उसका भी यूज़ कर सकते हो। इसके साथ आपको Coffee Powder चाहिए होगा। ये Coffee Powder आप कोई सा भी यूज़ कर सकते हैं और छोटे छोटे इसके जो पैकेट्स आते हैं आप उसका भी यूज़ कर सकते हैं। नहीं तो अगर आपके पास coconut सॉरी Coffee Powder है तो आप उसका भी यूज़ कर सकते हैं। सबसे पहले आपको Coconut oil ले लेना है। जितनी क्वांटिटी में आपको बनाना है आप उतना यूज़ कर लीजिए। थोड़ा सा Coconut oil ले लीजिए, नारियल तेल, और उसमें आपको जो Coffee Powder है उन्हें उसे अच्छी तरह से मिक्स कर देना है। आपको इसे अच्छी तरह से मिक्स करने के बाद ही इसका जो स्मूथ पेस्ट है वो तैयार कर लेना है। इसी तरह आप इसको अच्छी तरह से मिला के मिक्स कर लें। अब हमने इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लिया है। आप भी इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लें और आपको जहाँ भी आपके डार्कनेस की प्रॉब्लम है, आपकी स्किन पे, लेग्स पे, हैंड्स पे, फेस पे, नेक पे, आप इसे कहीं भी फेस मास्क की तरह यूज़ कर सकते हो। 10 से 15 मिनट तक आप इसे लगा रहने दें और धोते टाइम आप इसे सर्कुलर मोशन में हटा लें। आप इसे बना के किसी भी एयर टाइट कंटेनर में स्टोर करके भी रख सकते हो। आप आपको अगर फुल बॉडी वाइटनिंग के लिए ये प्रोसेस यूज़ करनी है तो आप ज़्यादा बना लें और फुल बॉडी पे आप इसे अप्लाई करके स्क्रब की मोशन में देन आप इसे रिमूव कर सकते हो। Coffee Powder हमारी स्किन में जो डेड स्किन वगैरह जम जाती है उसे हटाने में काफ़ी ज़्यादा हेल्प करती है। Coconut oil skin lightening brightening में काफ़ी ज़्यादा हेल्प करता है और हमारी स्किन को नरिशमेंट प्रोवाइड करता है और हमारी जो ड्राइनेस होती है हमारी स्किन में उसे भी रिमूव करता है। कोकोनट जो Coconut oil है वो आप एक्स्ट्रा वर्जिन का अगर आपके पास है तो आप वो भी यूज़ कर सकते हैं। इस स्क्रब को आप कहीं पे भी यूज़ कर सकते हैं, अपनी किसी भी बॉडी पार्ट्स पे यूज़ कर सकते हैं। जैसे हमारी कई बार नीज़, एल्बोज़ वगैरह डार्क हो जाते हैं तो आप उसे उस पर भी अप्लाई करके देन आपको थोड़ा सा स्क्रबिंग मोशन में पाँच दस मिनट तक आपको स्क्रब करना है। देन आप साफ़ पानी से, ठंडे पानी से धो सकते हैं। इससे ज़रा सी भी ड्राइनेस नहीं होती है। अगर आपको वीडियो हेल्पफुल लगती है तो आप वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you for watching.